हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्कोर मोर यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक हाईवे और पहला सोलर हाईवे। ये दोनों अलग-अलग हैं, ठीक है। इन दोनों को मैंने एक ही वीडियो में समाहित कर दिया है। पहला इलेक्ट्रिक हाईवे कहाँ बन रहा है और सोलर हाईवे कहाँ बन रहा है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। ये आपको सामने दिख रहे होंगे, ये हमारे union road and transport minister हैं नितिन गडकरी साहब, इनका ये प्रोजेक्ट है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कहाँ कैसे कौन सा रोड बनने वाला है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिक हाईवेज़ की। इलेक्ट्रिक हाईवे सुन के आपको मतलब ऐसा नहीं फील हो रहा है कि ये कैसा आ गया मामला, इलेक्ट्रिक हाईवे कैसे चलेगा। देखिए, आपको मैंने यहाँ पे फ़ोटो लगा के दिखाया है, ये आपको ट्रक दिख रही है चलते हुए, कैसे इसके ऊपर पेंटोग्राफ ये लगा हुआ है और ये ओवरहेड वायर के माध्यम से चार्ज हो रही है और चल रही है, जैसा कि ट्रेनें चलती हैं उस तरह का कुछ कॉन्सेप्ट इसमें लगाया जाना है। तो चलिए हम लोग ये करके सोलर हाईवे और इलेक्ट्रिक हाईवे को देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रिक हाईवे को। तो इलेक्ट्रिक हाईवे जो है, इसके लिए जो प्रोजेक्ट था ये 2016 में ही लाया गया था। क्योंकि मोदी गवर्नमेंट जब से जीत के आई थी पहली बार 2014 वाले इलेक्शन में, उसके बाद ये नितिन गडकरी साहब का प्लान रहा था कि जैसे ट्रेन चलती है, रेलवे जो रन कराता है ट्रेनों को, पेंटोग्राफ का जो रूल्स मतलब जो तरीका है कि ऐसे ओवरहेड वायर में लगा के और उससे ट्रेनें चलती हैं, उस तरह का कुछ कॉन्सेप्ट हम लोग रोड पे क्यों नहीं लगा सकते हैं। यदि रोड पे उस तरह का हम लोग कॉन्सेप्ट लगाते हैं तो इससे कार्बन फुटप्रिंट जो होगा वो धीरे धीरे कम होगा और जो ऑयल जो फ्यूल कंजप्शन है वो भी धीरे धीरे कम होगा। तो ये सारा प्रोजेक्ट किसका था? नितिन गडकरी साहब का। तो ये ऐसा नहीं है कि इंडिया में पहली बार हो रहा है, इंडिया में ये पहली बार है, लेकिन बाकी देशों में बहुत पहले से ये मामला चल रहा है, ठीक है। तो ये 2016 में एक न्यूज़ निकल के आया था कि इंडिया में have electric highway with Swedish help. ये स्वीडन की एक कंपनी होगी जो हेल्प करेगी इंडिया के इलेक्ट्रिक हाईवे को बनाने में। ये कहा था किसने? नितिन गडकरी ने। ये 2016 का है। देखिए मैंने यहाँ पर लगा दिया है कि आर्टिकल कब का है, 2016 का है टोटल, ठीक है। अब हम देख ले आगे, अब बात क्या इस पर बढ़ी है वो मैं बता दूँ। 2021 का ये न्यूज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो Modi government is working towards rolling out the pilot project to construct electric highway in India. Modi government जो है वो इलेक्ट्रिक हाईवेज बनाने के लिए इंडिया में पायलट प्रोजेक्ट ला रही है और ये जो प्रोजेक्ट है ये कुल मिला के दो हज़ार मिड 2022 या हम कह सकते हैं कि 2023 तक ये टोटल कंप्लीट हो जाना चाहिए। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ई हाईवेज़ होंगे किस तरह के। देखिए ई हाईवेज़ का कुछ प्रारूप इस तरह का रहेगा, आपको मैं इधर देखने को मिल रहा होगा। ये आपको ओवरहेड वायर गुजरते हुए दिख रहे होंगे और इसमें ये जो ट्रकें हैं उसके ऊपर देखिए ये लगा हुआ है पेंटोग्राफ। ये पेंटोग्राफ जाके जैसे ट्रेन में सटता है ना ऊपर, उस तरह से वायर में सटेगा और यहाँ से इनको इलेक्ट्रिसिटी मिलेगा और इससे ये चल पाएंगी। बस यही कॉन्सेप्ट है ओवरहेड वायर का, मतलब इसको पेंटोग्राफ कॉन्सेप्ट हम लोग बोलते हैं। ये पेंटोग्राफ कॉन्सेप्ट जो है, pantograph model where a contact arm, इसको बोलते हैं हम लोग contact arm is attached on the top of electric vehicles which is connected to an overhead cable that is electrically charged. ये जर्मनी में इस तरह का टेक्नोलॉजी यूज़ किया जाता है, वही टेक्नोलॉजी इंडिया में यूज़ किया जाएगा। ये काफ़ी इलेक्ट्रिक इफिशियंट होगा, एनर्जी इफिशियंट होगा और साथ साथ ये कार्बन फुटप्रिंट को भी काफ़ी कम करेगा। तो हम लोग सबसे पहले बात करें कि आखिर स्टार्ट कहाँ किया जाएगा, सबसे पहले कहाँ स्टार्ट किया जाएगा। देखिए, सबसे पहले इसको स्टार्ट किया जा रहा है दिल्ली मुंबई का जो आपको एक्सप्रेसवे देखने को मिल रहा है, उसमें एक छोटा सा खंड आएगा 200 किलोमीटर का, दिल्ली जयपुर हाईवे। तो दिल्ली जयपुर हाईवे का जो 200 किलोमीटर लंबा जो ट्रेंच होगा, इसके 20% भाग को इस तरह का इलेक्ट्रिक हाईवे बनाया जाएगा। 20% भाग कहने का मतलब कितना होगा, जैसे देखिए मैं आपको एग्जांपल इधर दिखा दूं तो ये मान लीजिए आपका पूरा रोड है, इतना चौड़ा आपका रोड है, इसमें 20% हिस्सा इतना हुआ। अब इतने हिस्से में इलेक्ट्रिक वायर लगाया जाएगा और इसी को क्या बनाया जाएगा, पूरी तरह से ई हाईवेज में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। बाकी हिस्सा जैसे चलता है रोड वैसे चलता रहेगा, लेकिन इसमें इलेक्ट्रिक हाईवेज का पहले पायलट प्रोजेक्ट लाया जाएगा। ये एक सेपरेट लेन होगा जिसमें जो भी गाड़ियाँ इलेक्ट्रिक से चलेंगी वो इसमें दौड़ सकेंगी। इससे फ़ायदा क्या होगा, तो एक तो गाड़ियों का आवाजाही तेज़ हो जाएगा और फ्यूल कंजप्शन जो होगा वो भी कम हो जाएगा। देखिए इसके बारे में और भी आपको मैं जानकारी दूं तो इसको बनाएगा कौन, तो ये तीन कंपनियों से लगातार बातें चल रही हैं। कौन-कौन सी कंपनी है, तो एक जर्मन बेस्ड कंपनी है, दूसरी इजराइल बेस्ड कंपनी है और तीसरी स्वीडिश कंपनी है। इनसे नितिन गडकरी साहब लगातार बातचीत कर रहे हैं। इसमें से किसको फाइनल किया जाएगा ये अभी तक तय नहीं हो पाया है। और मैं बता दूं तो ये ती-, ये जो पूरा मॉड-, पूरा का पूरा मॉडल जो विकसित किया जाएगा वो पीपीपी मॉडल पे किया जाएगा, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कॉन्सेप्ट पे इसको टोटल बनाया जाएगा। अब इससे एडवांटेज क्या क्या होने वाले हैं, क्या क्या फ़ायदा मिलने वाला है। देखिए इसमें जो बसेज और ट्रक्स जो भी इसमें चलेंगे, मतलब जो भी व्हीकल इस पर चलेंगी, उसका एक कांस्टेंट स्पीड हो जाएगा, समझ रहे हैं, 120 किलोमीटर पर आवर का स्पीड इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी तेज़ी से होगा। साथ साथ लॉजिस-, जो भी लॉजिस्टिक का खर्च आता है उसमें 70% तक आपको कमी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो इससे काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। साथ साथ ये इलेक्ट्रिक हाईवेज़ के बनने से जो फ्यूल का कंजम्पशन होता है वो काफ़ी कम हो जाएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं लगातार जो फ्यूल के दाम हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। तो यदि फ्यूल कंजम्पशन में कमी आ जाएगी तो हमें दूसरे देशों से इंपोर्ट करा के नहीं, नहीं लाना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि देश में धीरे धीरे पेट्रोल डीजल के दाम जो होंगे वो घटेंगे। साथ साथ सबसे बड़ा तो फ़ायदा हमारा नॉन पॉल्यूटिंग का, इससे किसी तरह का कोई पॉल्यूशन नहीं फैलने वाला है। पॉल्यूशन नहीं फैलने वाला है मतलब क्या होगा कि यदि इन्हीं हाईवेज़ को हम चार्ज करने के लिए सोलर पैनल का यूज़ कर दे तब तो मतलब सोने पे सुहागा हो गया।
एक तो सोलर एनर्जी लेके वो चार्ज कर दिया, इधर से रोड पे व्हीकल चलने लगा, तब तक पूरा का पूरा जो कार्बन फुटप्रिंट होगा वो पूरा जीरो हो जाएगा। और हम लोगों ने जो क्लाइमेट साइन मतलब के लिए साइन कर रखा है पेरिस क्लाइमेट को, वो हम लोग पूरा का पूरा उस पर खरा उतर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी कारगर ये साबित हो सकता है। अब देखिए इन इलेक्ट्रिक हाईवेज़ के बनाने से ये ऑफिशियल्स का कहना है कि पूरे साल में यदि देखें तो लगभग 10 मिलियन टन जो होगा वो कार्बन का इमिशन जो होगा वो कम हो जाएगा, ऐसा इनका कहना है। अब ये ई हाईवेज़ जो हैं, ऐसा नहीं है कि पहली बार इंडिया में ही चलाया जा रहा है। इसके पहले देखिए 2018 में स्वीडन ऐसा ओपन कर चुका है, 2019 में जर्मनी में हो चुका है, अब इंडिया में कुछ दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा। अब आगे देखते हैं किस तरह का प्रोजेक्ट उधर चल रहा है। देखिए इस तरह के कुछ रोड के कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलेंगे। देखिए आपको ओवरहेड वायर जाते हुए दिख रहा है और इस तरह से जो भी व्हीकल्स हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, उनके ऊपर देखिए ये आर्म लगा हुआ है इस तरह का, और इन्हीं आर्म्स के माध्यम से क्या हो रहा है कि ये पेंटोग्राफ ऊपर जाके वायर में सट रहा है और इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी इसको प्रोवाइड कराया जा रहा है और ये बस ट्रक जो भी है वो चल पा रही है। तो इस तरह का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अब जो है ये गवर्नमेंट क्यों लाना चाहती है, क्योंकि गवर्नमेंट का कहना है कि हमें अपने सड़कों पे इलेक्ट्रिक वाहनों की ज़रूरत है। इलेक्ट्रिक वाहन जब आएंगे तो उससे बहुत सारे रोज़गार के भी अवसर मिलेंगे, साथ-साथ मतलब कार्बन एमिशन कम होगा, पोल्यूशन कम होगा, ये सारी जो बातें हैं एक साथ निकल के आ जाएंगी ई व्हीकल्स के आने से। अब देखिए है क्या, इसके लिए सरकार बहुत सारे बजट में भी कानून लाई, उसके बाद एक ये करके faster adoption and manufacture of electric vehicles ऐसा करके एक कानून भी लाया गया था। तो इन सब का इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इसी के माध्यम से हो सकता है। यदि ई व्हीकल्स आती हैं रोड पे तो ये सारा का सारा जो बजट पेश किया गया था और भी जो फेम लाया गया था ये सारा इसमें इम्प्लीमेंट हो सकता है। अब देखिए हम लोग बात करते हैं कि ई हाईवेज़ तो हो गए, अब हम लोग यदि सोलर हाईवेज़ की बात करें तो सोलर हाईवे का प्रोजेक्ट हमारा लाया जा रहा है मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे पर। ये मुंबई नागपुर, इसको आप एक आसान भाषा में कह सकते हैं कि महाराष्ट्र की ये दोनों कैपिटल की तरह आप ले सकते हैं, ठीक है। मुंबई तो कैपिटल है ही, नागपुर को भी आप कैपिटल की तरह ले सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इन मुंबई और नागपुर के बीच का जो रोड है इसको का अभी प्रोजेक्ट में लाया गया है कि इसको सोलर हाईवे बनाया जाएगा। मैंने इलेक्ट्रिक हाईवे की बात कर ली, अब सोलर हाईवे के बारे में बता दूं तो मुंबई नागपुर के बीच का जो हाईवे है इसको क्या बनाया जाएगा, सोलर हाईवे। देखिए यदि आप सोलर प्लेट और फोटोवोल्टाइक सेल इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप इस ई मैगजीन को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। पीवी मैगजीन इसका नाम है। ये हर महीने निकलती है और इसमें आपको बहुत तरह की जानकारियाँ मिल जाएंगी। इस मतलब फोटोवोल्टिक सेल या फिर जो भी सोलर प्लेट्स है, इनमें क्या-क्या डेवलपमेंट लगातार हो रहे हैं, इन सब के बारे में जानकारी आपको मिल जाएगी। देखिए आपको बता दूं इसमें क्या छपा है, तो जी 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 आई यानी कि triple G I supporting 250 megawatt solar plants along Mumbai Nagpur highway. अब ये ट्रिपल जी आई क्या है इसके बारे में बता दूं, इसका फुल फॉर्म होता है the global green growth institute. ये इंस्टीट्यूट कहाँ का है भाई? तो ये इंस्टीट्यूट आपको देखने को मिल जाएगा कहाँ पे? साउथ कोरिया के सियोल में। साउथ कोरिया की राजधानी है सियोल, वहाँ पे ये आपको ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिल जाएगा, उसका नाम है ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट। ठीक है, ये एक तरह की ट्रीटी बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। ये हर देश में ये मतलब रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज लगाने में मदद करती है। तो ये सोलर प्लेट्स क्या हैं? रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स हैं, तो इसको यहाँ पे लगाने में मदद करने वाली है। अब ये देखिए कहाँ से कहाँ तक बनाया जा रहा है। देखिए आपको ये दिख रहा होगा महाराष्ट्र में, ये है नागपुर और ये हो गया मुंबई। ये टोटल जो रोड दिख रहा है आपको ये कितने किलोमीटर का है? टोटल 700 किलोमीटर के आसपास का है। इसको हम लोग एक नाम और देते हैं, समृद्धि महामार्ग इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समृद्धि महामार्ग। तो इसी महामार्ग पे ये टोटल लगाने, लगाया जाना है। 700 किलोमीटर का लगभग का ये टोटल 8 लेन जो है रोड है। और इस पर कैसे लगाया जाएगा उसका मैं एक पिक्चर आपको दिखा दूंगा आगे। ये प्रोजेक्ट आएगा कैसे, तो इसमें 7 इंटरचेंजेस बनाए गए हैं। इंटरचेंजेस क्या होते हैं, देखिए जो भी आपको यहाँ पर ठहराव दिख रहा है ना, देखने को मिल रहा है, ये धुले, जलगांव, अकोला, अमरावती, ये सब जो ठहराव हैं इनको बोला जा रहा है इंटरचेंजेस। इन्हीं इंटरचेंजेस में क्या होगा, सोलर प्लेट्स लगाए जाएंगे। क्योंकि इन्हीं इंटरचेंजेस के पास बहुत सारी ज़मीन देखने को मिल रही है। ठीक है, ये M S R D C जो है यानी कि Mumbai state road development corporation जो है वो इन 7 इंटरचेंजेस को विकसित करेगी। ये 25 इंटरचेंजेस कुल मिला के हैं, जिसमें 7 इंटरचेंजेस पर भी लगाया जाना है। कहाँ कहाँ पर लगाया जाना है वो मैं नाम आपको एक बार बता दूं तो विरुल, धामागांव, सिवनी, गावनेर, करंज, मालेगांव, महकार, इन सब जगहों पे ये सोलर प्लेट्स लगाए जाएंगे। चूँकि इन सब इंटरचेंजेस के पास लगभग 40 एकड़ ज़मीन सरकार का पड़ा हुआ है, तो सरकार चाहती है कि उन्हीं ह्यूज स्पेसेस में इन सबको लगाया जाए। देखिए मॉडल कुछ इस प्रकार का होगा, ये इंडिया का नहीं है। अभी जो इस बर्फ़ आपको दिख रहा है उसको इग्नोर कीजिएगा, चूँकि ये इंडिया का है नहीं, और इंडिया में इस समय बर्फ़ तो मतलब मुंबई नागपुर में तो बर्फ़ पड़ने का मतलब कल्पना ही मत कीजिएगा। तो इस तरह से ये इंडिया का नहीं है, मैंने दूसरे जैसे फ़ोटो लगा दिया है। तो इस तरह का कुछ बनाया जाएगा। देखिए आपको ये हाईवे दिख रहा होगा, इस तरह से हाईवे चलेगा और किनारे में ये सोलर प्लेट्स होंगे, इनसे बिजली मिलते रहेगी। तो ये इंडिया का कॉन्सेप्ट है। अब हर देश जो है वो अलग-अलग कॉन्सेप्ट पे इसको बनाया है। ऐसा नहीं है कि इंडिया में ही पहली बार बनाया गया, चाइना इसको, हमारा जो पड़ोसी देश है, वो काफ़ी दिनों से चला रहा है। तो इस तरह से कुल मिला के एक ग्रीन कॉरिडोर हो जाएगा। किस तरह कॉरिडोर हो जाएगा? ग्रीन कॉरिडोर। और इससे भविष्य में बहुत सारी नौकरियां भी जनरेट होंगी। ठीक है, और ऐसा माना जा रहा है कि इस पूरे प्रोजेक्ट को लगाने में लगभग 700 करोड़ रुपए का खर्च आने वाला है। कितने का खर्च आने वाला है? 700 करोड़ रुपए का। और ऐसे ऑफिशियल्स का मानना है कि ये जो 10 साल होंगे इसके बनने के बाद, उसमें ये 700 करोड़ जो टोटल लगा होगा अमाउंट, वो वापस भी आ जाएगा। और ये पूरा जो एक सोलर प्लेट का जीवन काल माना जाता है वो 25 साल माना जाता है। मतलब एक बार आपने इन्वेस्ट कर दिया तो इसका लाइफ स्पैन कितना हो जाएगा? 25 साल तक। तो 10 साल में तो हमने पहला पैसा निकाल लिया, बाकी 15 साल गवर्नमेंट को इससे फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, इससे गवर्नमेंट जो है बिजली बेच के रेवेन्यू भी जनरेट कर सकती है। और रेवेन्यू कैसे जनरेट होगा मैं आपको आगे बताऊंगा। और सबसे बड़ा तो फ़ायदा है कि इससे आपका रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो उसमें आप दक्ष हो गए। साथ साथ इंडिया जो है वो वर्ल्ड सोलर अलायंस जो है उसका मतलब मेन अंग है और इंडिया के गुड़गांव में ही इसका हेडक्वार्टर बनाया गया है। तो इस तरह से इंडिया को इसमें आगे रहना भी चाहिए। तो इंडिया इस मिशन पे यदि काम करता है तो ज़रूर इसमें आगे रहेगा और इससे बहुत सारी जॉब्स भी जनरेट होंगी। और जॉब के बारे में बता दूँ तो इससे आईटीआई और Diploma करने वाले जो व्यक्ति हैं उनको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि इसमें जो भी जॉब्स आएंगी वो या तो फिटर की आएंगी या इलेक्ट्रिशियन की आएंगी, इलेक्ट्रॉनिक्स की आएंगी। इसमें यदि आप Diploma किए हैं या फिर आईटीआई किए हैं या अप्रेंटिस किए हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें फ़ायदा देखने को मिलेगा, क्योंकि आने, आगे आने वाले दिनों में यदि सोलर प्लांट लगाया जाएगा तो उसके देख रेख करने, उसको लगाने, इन सब में आपकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए इसमें वैकेंसीज काफ़ी ह्यूज आने वाली हैं और इन सब वैकेंसी का कहा जाएगा ग्रीन जॉब्स के नाम से इनको जाना जा रहा है कि इन सब के लिए वैकेंसी आएगी। देखिए, यदि सोलर प्लेट लगते हैं तो सरकार का मानना है कि आगे आने वाले दिनों में इन्हीं सड़कों के किनारे आपको इस तरह के चार्जिंग स्टेशन भी देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि इंडिया चाहता है कि हमारे सड़कों पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दौड़ें। तो यदि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दौड़ते हैं, जैसे आपके पास पेट्रोल पंप हर जगह लगा हुआ है तो आप उसमें पेट्रोल वाली कार से पेट्रोल डलवा लेते हैं, लेकिन यदि आप इलेक्ट्रिक कार लेके जाते हैं और कहीं पे चार्जिंग स्टेशन ही न रहे और बीच में आपका चार्ज खत्म हो जाए तो क्या करेंगे? तो गवर्नमेंट वही देख रही है कि यदि सोलर प्लेट्स हम लगा देते हैं तो इस तरह का चार्जिंग स्टेशन भी हम डेवलप कर सकते हैं, ताकि जो भी कार या फिर बसें जो भी हैं वो इससे अपना चार्ज भी कर सकें। तो ये भी गवर्नमेंट को फ़ायदा होने वाला है। और भी बहुत सारे एडवांटेज हैं इसमें। देखिए, डेली बेसिस पे 161 मेगावाट जो बिजली होगी जनरेट होगी, ठीक है, ठीक है। तो 161 मेगावाट जो बिजली जनरेट होगी तो गवर्नमेंट का मानना है कि इससे अगल बगल वाले जो भी गांव होंगे, जो भी होम्स होंगे, उनको यदि हम बिजली का जो भी ज़रूरत है उसको यदि फुलफ़िल करते हैं तो इससे हमें पैसा भी आ सकता है, जिससे हम इस पूरे जो प्रोजेक्ट का खर्च है वो भी निकाल पाएंगे। अब देखिए, ऐसा है कि चाइना ने बहुत पहले ही इस तरह के सोलर पावर्ड हाईवेज़ का जो रनिंग है वो स्टार्ट कर दिया है। उसमें ऐसा नहीं है, इंडिया जैसा नहीं है। देखिए उसमें कैसा है, तो इस तरह का आपका सड़क दिख रहा है, इन्हीं सड़कों पे ही क्या है सोलर प्लेट्स लगे हुए हैं। जैसे जैसे आपकी गाड़ी चलती रहेगी इस पर, वैसे वैसे आपका गाड़ी जो हैगा उसमें एनर्जी भी मिलते रहेगा, वो चार्ज भी होते रहेगी। इस तरह का इनका सड़क कुछ बना हुआ है। अच्छा देखिए और भी दूसरे देशों का प्रोटोटाइप मैं कुछ आपको दिखा दूँ। ये यूरोपियन यूनियन का है, उसमें देखिए एक कैनोपी टाइप का बना दिया गया है, मतलब टेंट टाइप का, जैसे शादी ब्याह में टेंट लगता है ना, उस तरह का टेंट टाइप का देखिए इसमें बना दिया गया है। ये पूरा का पूरा सोलर प्लेट है और इससे क्या हो गया, इसमें आपको मतलब इसके अंदर अंदर आप चलते रहिए, ये पूरा रोड है नीचे से और ऊपर से सोलर प्लेट काम भी कर रहा है, तो अलग जगह भी नहीं घेरना पड़ा और रोड पे ही काम हो गया इसका। तो इस तरह का कुछ प्रोजेक्ट यूरोपियन यूनियन में लगाया जा रहा है। साथ साथ और भी आपको एक प्रोजेक्ट दिखाऊं तो ये देखिए इस तरह का कुछ बना दिया जाएगा टनल की तरह। देखिए इस टनल में क्या है, चारों तरफ से सोलर प्लेट लगा दिए गए हैं और इन्हीं सोलर प्लेट्स के नीचे नीचे सारी गाड़ियाँ चल रही हैं। इनका हाइट कितना है, 5.5 मीटर। इनमें से आप गाड़ी चलाते जाइए और ये जो चार्जिंग होते रहेगा, चार्जिंग स्टेशन कहीं कहीं बना हुआ है। तो ये हर देश जो है वो अपने अपने तरीके से इसको चला रहा है। यूरोपियन ट्रियो जो है वो इस सोलर कैनोपी पे काम कर रहा है। अच्छा ट्रियो कौन कौन होता है, तो ऑस्ट्रिया, जर्मनी और स्विट्ज़रलैंड, इन तीनों को मिला के यूरोपियन ट्रियो कहते हैं। किसको किसको, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी और ऑस्ट्रिया को। तो ये यूरोपियन ट्रियो जो है ये सोलर कैनोपी पे काम कर रहे हैं। तो उम्मीद है कि इंडिया में आने वाले समय में ये देखने को आपको ज़रूर मिलेगा और इससे जो भी आईटीआई वाले हैं उनको काफ़ी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। यदि आपने एसएससी का फॉर्म भरा है तो देखिए एमटीएस और सीपीओ का डेट यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया है, तो इनका वैकेंसी कब होगा इसको देखने के लिए आप हमारे चैनल में वीडियो को देख सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।